Undemonstrative का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Undemonstrative जो है वो डिमॉन्स्ट्रेटिव का उल्टा होता है और डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है कोई चीज़ जो दिखावे वाली होती है या दिखावटी होती है या अपने आप को प्रकट करते हुए होती है तो उसको हम डिमॉन्स्ट्रेटिव कहते हैं। और इसका उल्टा होता है Undemonstrative, यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो नमूने की नहीं होती या दिखाने की नहीं होती, या कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो अपनी बातों को या अपनी भावनाओं को स्पष्ट रूप से लोगों को नहीं दिखाता, नहीं बता पाता, तो उसको Undemonstrative कहते हैं। यानी कि नमूने का नहीं, ठेठ नहीं, संयत, गंभीर या अपने प्रबल भावोद्वेगों को न प्रकट करने वाला, यानी कि जो अपनी स्ट्रॉन्ग इमोशंस होते हैं उनको दूसरों तक प्रकट नहीं करने वाला कोई व्यक्ति होता है, जिसे आप गंभीर भी कह सकते हैं, यानी कि सीरियस जो रहता है उसको भी Undemonstrative कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह प्रबल भावोद्वेगों को न प्रकट करने वाले स्वभाव के व्यक्ति हैं या गंभीर स्वभाव के व्यक्ति हैं, तो आप कहेंगे he is a man of undemonstrative nature, he is a man of undemonstrative nature. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके पिता गंभीर थे तो आप कहेंगे his father was undemonstrative, his father was undemonstrative.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।